हमेशा की तरह आज मैं फिर से आपके लिए लेकर आई हूँ किचन के बहुत ही अमेजिंग से hacks और ये जो ट्वेल्व hacks हैं ना, आपने पहले कभी नहीं देखे होंगे। तो अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कीजिएगा, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा।
आज की जो tips हैं बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है कि किचन के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होंगी। तो अगर आपने मुझे इंस्टाग्राम हैंडल पर फॉलो नहीं किया है तो वहाँ पर भी कीजिए, वहाँ पर भी मैं बहुत नए नए से अपडेट्स देती रहती हूँ। तो बढ़ते हैं हमारी आज की स्पेशल सी वीडियो की तरफ।
तो सबसे पहला है कि हमारा शक्कर से रिलेटेड। शक्कर जब भी हम मार्केट से लेकर आते हैं ना, चाहे पैकेट की लेकर आएँ या फिर बंद पैकेट की लेकर आएँ, हमें उसे ना एक डिब्बे में ट्रांसफ़र करना ही पड़ता है। पर कई बार आपने देखा होगा, अगर हम शक्कर बहुत ज़्यादा हिलाते नहीं हैं, मीन्स कि डेली उसका यूज़ नहीं करते, तो उसमें एक ना वाइटनेस आ जाती है जो कि शक्कर के ख़राब होने की निशानी होती है। तो इस चीज़ से बचने के लिए ना बहुत ही बढ़िया सा हैक मैं लेकर आई हूँ। आपको कुछ नहीं करना, हमें डालने हैं चावल के दाने। आप कहेंगे चावल के दाने तो हर एक चीज़ में डाले जाते हैं क्योंकि ये मॉइस्चर अब्जॉर्ब करते हैं, पर इसको डालने का एक अलग सा तरीका इसमें अपनाना है क्योंकि जो शक्कर होती है ना वो डायरेक्ट अगर आप चावल के दाने डालेंगे ना तो आप किसी भी चीज़ में उसको यूज़ करेंगे तो चावल के दाने आपके मुँह में आएंगे। तो इस वजह से इसको ना टिश्यू पेपर में लपेट कर ऊपर मैंने एक रबड़ डाल दी है, आप चाहे तो धागा भी लपेट सकते हैं और ये शक्कर वाले डिब्बे में डाल दीजिए, इससे जो है शक्कर बहुत ज़्यादा टाइम के लिए स्टोर रहेगी। तो बढ़ते हैं हमारे अगले हैक की तरफ। अगला हैक है हमारा ब्रेड से रिलेटेड, क्योंकि ब्रेड जो होते हैं ना बहुत जल्दी ख़राब होने लगते हैं। वैसे भी समर सीज़न आ चुकी है तो इसका मैं पहले भी एक बहुत ही बढ़िया सा हैक लेकर आई हूँ, पर अब समर सीज़न के लिए हम कुछ अलग सा करने वाले हैं। तो अगर आपके घर में तुरई है ना, हमें तुरई के सिर्फ छिलके चाहिए, क्योंकि ये जो तुरई में बहुत सारे विटामिन्स वगैरह पाए जाते हैं और फाइबर की मात्रा भी बहुत ज़्यादा होती है, जिससे कि ना ये ब्रेड को बिल्कुल बहुत ज़्यादा टाइम तक जो है मॉइस्चर वाला रखते हैं, यानी कि उसको ख़राब होने से बचाते हैं। जो उसमें डलनेस आ जाती है बहुत ज़्यादा, कई बार आप देखते हैं ना हार्ड सा हो जाता है, खाने के लायक नहीं रहता, तो उसको ये बचाता है और ब्रेड को बहुत ज़्यादा टाइम तक स्टोर करने में मदद करता है। ब्रेड को ख़राब होने से तो हमने बचा लिया, पर कई बार ऐसा होता है ना हमारे हाथ में कोई रबड़ नहीं लगती। एक बार ब्रेड का पैकेट ओपन जो हो जाए तो आप ना इस तरीके से ब्रेड के जो है कवर को ना नोट लगा सकते हैं, बहुत ही इजी तरीके से लग जाती है। इसके लिए ना आपको कोई भी रबड़ वगैरह की ज़रूरत नहीं है और यकीन मानिए अगर आप इससे जो है ट्राई करते हैं ना तो बिल्कुल भी एयर अंदर नहीं जाएगी और बिल्कुल ताज़ा रहेगा ब्रेड, जैसे कि अभी ही आप मार्केट से लेकर आए हो। उम्मीद है tips आपको अच्छी लग रही हैं, अच्छी लग रही हैं तो लाइक कीजिएगा। अगली टिप भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। समर सीज़न में लीची आ चुकी है और आप सब खाते भी होंगे, पर कई बार ऐसा होता है ना लीचियों को हम बहुत ज़्यादा टाइम के लिए स्टोर नहीं करके रख पाते, तो इसका बहुत ही बढ़िया सा हैक लेकर आई हूँ और ये हैक बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग होने वाला है। इसके लिए आपको ना टैल्कम पाउडर का यूज़ करना है। तो यहाँ पर मैंने ना बच्चों वाला टैल्कम पाउडर लिया है, तो इसमें ना चीज़ें जैसे केमिकल्स वगैरह बहुत ही कम मात्रा में होते हैं या फिर ना के बराबर होते हैं। आपको क्या करना है, लीची के ऊपर ना इसको ऐसे ही स्प्रेड कर देना है और नॉर्मली आप जहाँ पर रखते हैं फ्रूट्स को स्टोर करके वहाँ पर रख लेना है। इससे क्या होगा ना, लीची को बहुत ज़्यादा टाइम के लिए स्टोर करके रख पाएंगे। बट आप इसको डायरेक्ट जो है पाउडर मत छिड़किएगा। अगला है कि हमारा लीची के छिलकों से रिलेटेड, अगर आप चाहते हैं कि आपकी त्वचा बहुत ही ज़्यादा सुंदर और गुलाबी गुलाबी हो जाए ना, तब आप इसको जो है छिलकों को फेंकिएगा मत। आज हम इसका बनाने जा रहे हैं बहुत ही बढ़िया सा पाउडर। तो अभी मैं आपको बताती हूँ इसको बनाना कैसे है। सबसे पहले तो लीचियों के छिलके को ले लिया है मैंने, और इन छिलकों को ना आपको धूप में सुखाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं होती। बस आप ना जैसे लीची खाइए, आप छिलका साइड में रख दीजिए। तो यहाँ पर मैंने ना इनके बीज भी लिए हैं, बीज को हम डायरेक्ट नहीं पीसेंगे। और ये बीज इतने डेलिकेट होते हैं ना, आप इसको जो है हल्के से कट लगाएंगे ना तो ये कट हो जाएंगे, बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं होते। तो यहाँ पर मैंने तीन से चार बीज लिए हैं लीचियों के, तो उसको मैं इसके बीच में ही क्रश कर दूँगी। और इसका तरीका मैं आपको बताने वाली हूँ। और ये अगर आपको कोई भी डेलिकेट पार्ट लगे ना, जैसे अभी आपको मैंने दिखाया, तो उसको ना आप निकाल दीजिए। बस हमें ना यहाँ पर लीची के बीज और छिलके ही चाहिए। और मैंने ऐसे ही तीन से चार बीज इसमें कट कर लेने हैं और इसमें कुछ भी अभी ऐड नहीं करने वाली हूँ। तो इसको अच्छे से पीस लेना है, पर लीची का जो पाउडर बनेगा ना, हल्का सा आपको ना मॉइस्चर वाला लगेगा। तब ना अब हम इसको एक बाउल में निकाल लेते हैं। डायरेक्ट अभी आप इसको स्टोर नहीं करेंगे। तो यहाँ पर मैं बाउल में एक निकाल लेती हूँ इसको। और इतना बढ़िया ये पाउडर बनता है ना आपके ब्यूटी के लिए। जैसे कि आप मार्केट से कोई भी पाउडर लेकर आते हैं ना, चाहे वो ऑरेंज पील हो, अनार के छिलके का पाउडर हो, या फिर बहुत सारे मैंने ऐसे पाउडर ऑलरेडी घर पर बना रखे हैं। तो इसमें मैंने आज शामिल कर लिया है लीची का पाउडर। और इससे आपकी स्किन बहुत ही ज़्यादा मुलायम होगी, गुलाबी होगी, दाग धब्बे दूर होंगे। तो अब यहाँ पर देखिए ये बिल्कुल मॉइस्चर फ्री हो चुका है और बिल्कुल पाउडरी फॉर्म आ गया है। आपको कुछ भी ना महसूस नहीं होगा, हल्का सा भी गीला गीला। और बिल्कुल भी हमें इसे गर्म नहीं करना। और इसको मैंने डाल दिया है अपने जो पोमेग्रेनेट के, यानी कि अनार के छिलके के पाउडर के साथ। ऐसे ही आप संतरे के छिलके का पाउडर और अनार के छिलके का पाउडर बनाकर घर पर ही रख सकते हैं। और यकीन मानिए मार्केट में आपको बहुत ही ज़्यादा महंगे मिलने वाले हैं। तो मैंने अनार के छिलके के साथ ही इसको जो है डाल दिया है और उसके बाद इसको आप डेली यूज़ कर सकते हैं, हफ्ते में दो बार यूज़ कीजिए, आपको बहुत ही बढ़िया रिजल्ट मिलने वाले हैं। उम्मीद है आपको सारी tips अच्छी लग रही होंगी। अगली टिप है हमारी आलू से रिलेटेड। जैसे कि अभी समर सीज़न चल रहा है तो अगर आप आलू उबाल कर रखते हैं ना तो बहुत ज़्यादा टाइम के लिए नहीं वो रहते। तो इसका एक बहुत ही बढ़िया सा हैक लेकर आई हूँ। तो मैं कुछ आलू जो है ना एक्स्ट्रा उबाल कर रख लेती हूँ। अगर किसी को परोठा खाना हो आलू का या फिर सैंडविच बनाना हो, तो यहाँ पर मैंने तीन आलू उबाल कर एक्स्ट्रा रख लिए थे। तो इसको बचाने के लिए आज हम छोटा सा हैक करने वाले हैं। आलू के ऊपर ना आपको हल्की सी ऑयलिंग की एक लेयर लगा देनी है, बस इतना ही करना है, कुछ नहीं ज़्यादा करना। अपने हाथों पर हल्की सी ना एक लेयर ले लीजिए और इसी के साथ ही सारे आलूओं को आप एक बार ऑयल कर ऑयलिंग कर लीजिए बस, और इसके बाद इसको फ्रिज में स्टोर कर लीजिए।
तो बढ़ते हैं हमारे अगले हैक की तरफ। अगर आप भी घर में ग्रीन टी पीते हैं और ग्रीन टी के फ़ायदे तो सभी को पता है, पर इसके बाद आप क्या करते हैं, ग्रीन टी पीने के बाद इसके रैपर को फेंक देते हैं, यानी कि जो हमारी टी होती है वो टी का बैग जो होता है आप फेंक देते हैं। तो ऐसा बिल्कुल मत कीजिए, इसको गार्डनिंग में यूज़ कीजिए, क्योंकि इसके अंदर इतने ज़्यादा हर्बल होते हैं ना जो कि हमारी प्लांटिंग के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होते हैं। तो इसको ऐसे यूज़ कीजिएगा। मलाई बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है हमारे घर में, हम इससे देसी घी वगैरह बनाते हैं। पर आज मैं इसके ना दो tips लेकर आई हूँ, दोनों टिप भी बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है। अगर आप मार्केट वाले फेस वॉश को यूज़ नहीं करना चाहते हैं ना, केमिकल वाले, तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं। बस मलाई लेनी है, उससे अपने फेस को अच्छे से मसाज करनी है और पाँच मिनट के लिए रखने के बाद आप देखेंगे मलाई जो है ना ब्लैक पड़नी शुरू हो जाएगी, आपके फेस की सारी धूल मिट्टी बाहर आ जाएगी और उसके बाद आप उसको क्लीन कर सकते हैं। अगला जो है कि हमारा मलाई से रिलेटेड ही है। अगर आपके बच्चे जो है खाने में बहुत ज़्यादा नखरा करते हैं, उनको भूख कम लगती है, तो जैसे चिड़चिड़े रहते हैं, तो कई बार ऐसा होता है ना कि उसको उनको अंदर से ही कई बार भूख नहीं लगती, तो उसके लिए ना आप एक हैक यूज़ कर सकते हैं मलाई के साथ। मलाई के साथ ना आप चीनी का यूज़ करेंगे और चीनी को ना आप आधे चम्मच मलाई में अच्छे से घोल देंगे और उसके बाद ना एक टेबल स्पून यानी कि एक चम्मच आप उनको दे सकते हैं और इसको खाने के बाद ना उनको अंदर से ही बहुत ही बढ़िया लगने लग जाएगा। एक तो एनर्जेटिक हो जाएंगे, सेकंड वो अपने आप खाने के लिए इच्छा जाहिर करेंगे। तो आप ये छोटा सा हैक करके देखिए और मुझे बताइएगा आपको ये हैक कैसा लगा, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगली बात आती है हमारे टैल्कम पाउडर की। टैल्कम पाउडर बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है, तो इसको यूज़ करने वाली हूँ अब मैं अपने gas stove पर। gas stove पर अगर आप इसको एक बार ऐसे फैलाएंगे ना, अगर आपका ग्लास के कोई भी बर्तन हो, gas stove हो, तो उसकी चमक को वापस लाने के लिए ना ज़्यादातर पाउडर का यूज़ होता है। और सेकंड इसकी स्मेल से ना अगर कॉकरोचेज़ वगैरह हैं ये सारे ना आपके किचन से भाग जाएंगे। तो बहुत ही बढ़िया सा एक छोटा सा हैक है। दो हैक इसमें छिपे हुए हैं। एक तो gas stove को आप बहुत ही बढ़िया से क्लीन कर सकते हैं, उनको एक बहुत ही बढ़िया सा लुक देने के लिए, और आप देखेंगे कि ना बिल्कुल शीशे जैसा चमकने लग जाएगा। और सेकंड आप इससे अपने कॉकरोचेस को दूर कर सकते हैं। किचन के किसी भी एरिया में इसको डाल दीजिए, चाहे सिंक में डाल दीजिए आप, चाहे कोनों में डाल दीजिए जहाँ से कॉकरोचेज़ आते हैं। तो अभी मैं आपको ना एंड में दिखाती हूँ कि बहुत ही बढ़िया से ये gas stove साफ़ हो गया है। आप इसको कांच के बर्तनों पर भी अप्लाई करके देखिएगा। तो एक टैल्कम पाउडर के बहुत सारे इसके फ़ायदे होते हैं। तो आज तो मैं सिर्फ दो फ़ायदे लेकर आई हूँ और अगली बार मैं आपको दिखाऊंगी कि आप टैल्कम पाउडर को कहाँ कहाँ पर कॉकरोचेस को भगाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो इसको ना अभी आप टिश्यू पेपर से साफ़ करेंगे और उसके बाद देखिए बहुत ही बढ़िया तरीके से क्लीन हो चुका है।
अगला है कि हमारा दही से रिलेटेड, कई बार ऐसा होता है ना दही खट्टी जमती है। खट्टी क्यों होती है? क्योंकि जो दही का पानी होता है ना, अगर आप उसको ऐसे ही बीच में रहने देते हैं और सर्व कर देते हैं अपने खाने में, तो इससे क्या होगा ना, उसकी खटास और भी ज़्यादा बढ़ जाएगी। तो आपको ना ये जो पानी है ना दही का, दही जमाने के बाद जो निकलता है, तो इसको ना आपको निकाल देना है और साइड में रख लेना है। आप इसको लस्सी में यूज़ कर सकते हैं, पर दही को मीठा बनाने के लिए आपको इसको निकालना ही पड़ेगा। तो आज के सारे ट्वेल्व hacks में से अपना फेवरेट हैक ज़रूर बताना है मुझे और कमेंट करना है। आज की वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिएगा। Thank you for watching, take care.